हेलो बच्चों तो आज हम कक्षा 11 के भौतिक विज्ञान विषय के अध्याय मात्रक एवं मापन अर्थात यूनिट एंड मेज़रमेंट के पार्ट एट वीडियो को शुरू कर रहे हैं। तो आइए सबसे पहले देख लेते हैं आज हम किन किन विषयों को पढ़ेंगे। तो आज हम अपने विमीय विश्लेषण एवं इसके अनुप्रयोग टॉपिक का जो नेक्स्ट अनुप्रयोग है विभिन्न भौतिक राशियों के मध्य संबंध व्युत्पन्न करना, उसे सीखेंगे। इससे पहले हमने क्या सीखा था कि किस तरीके से हम समीकरणों की विमीय संगति की जाँच कर सकते हैं। आज हम इसे सीखेंगे और इसके बाद जो ये उदाहरण 1.5 है इसको करेंगे और इसका एक और क्वेश्चन हम करेंगे जिससे कि हमें प्रैक्टिस हो जाएगी। तो इस स्लाइड से तो आप अच्छे से परिचित हैं। हम आज इसका ये जो सेकंड पॉइंट है उसको करने वाले हैं कि विभिन्न भौतिक राशियों के बीच किस तरीके से हम संबंधों का निगमन कर सकते हैं। तो विभिन्न भौतिक राशियों के मध्य संबंध व्युत्पन्न करना अर्थात to establish relation between different physical quantities. तो हम ये कैसे कर सकते हैं? जैसा कि ये है कि हम बहुत सारी भौतिक राशियाँ लेंगे और उनके बीच संबंध व्युत्पन्न करेंगे। बहुत सारी मतलब एक से ज़्यादा, तो उनके बीच हम संबंध व्युत्पन्न करेंगे। तो ऐसा हम कैसे कर सकते हैं? पहले सबसे पहले इसको समझते हैं किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले। तो हम ये कर सकते हैं अगर हमें ये पता हो कि एक भौतिक राशि जिसकी निर्भरता हमें और भौतिक राशियों पर दी गई होगी, अगर हमें उस वो जो एक पर्टिकुलर भौतिक राशि है वो दी गई हो और ये बताया गया हो कि वो भौतिक राशि दूसरी भौतिक राशियों पर निर्भर करती है और किन किन भौतिक राशियों पर निर्भर करती है। जैसे अगर मान लिया हमारे पास एक भौतिक राशि P है, वो दूसरी भौतिक राशि ए बी सी इन पर डिपेंडेंट है। अब ए बी सी या पी की जगह कोई भी भौतिक राशि हो सकती है, चाल हो सकता है, जैसे चाल दूरी और समय पर डिपेंड करता है। तो ऐसी कोई राशि पी है वो ए बी सी दूसरी राशियाँ हैं उन पर निर्भर कर रही है। तो इसको हम एक तरीके से लिख सकते हैं, क्योंकि देखिए अगर चाल बराबर दूरी बटे समय है तो चाल के फॉर्मूले में दूरी और समय किसी एक पर्टिकुलर चीज़ से, जैसे एक के चाल प्रोपोर्शनल है दूरी के और एक समय है उसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, यानी कि व्युत्क्रमानुपाती है। तो इसके अगर ये इन पर निर्भर कर रही है, हमें नहीं दिया गया है कि ये प्रोपोर्शनल है तो क्या, नहीं दिया है कि व्युत्क्रमानुपाती है या कुछ, तो हम इसको सीधे इस तरीके से लिखते हैं कि P is proportional या अनुक्रमानुपाती है ए बी सी के, और ए के किस तरीके से, बी के किस तरीके से, सी से किस तरीके से, किस तरीके से मतलब उसकी किन घातों पर निर्भर है ये हमें नहीं दिया है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, उनकी घातों में हमने कुछ घातें ऐड कर देनी है। ऐड करने का मतलब जोड़ देते हैं, जोड़ने का मतलब हम लगा देते हैं, जैसे एक्स वाई जेड। मैंने मान ली कि ए पर वो एक्स की घात के रूप में निर्भर है, वाई बी पर वो वाई के रूप में और सी पर जेड के रूप में, ताकि हम आगे इन एक्स वाई जेड के मान निकाल सकें। और फिर अगर हम, आपको पता है कि अगर हम अनुक्रमानुपाती या व्युत्क्रमानुपाती का चिन्ह हटाते हैं तो हम क्या लगाते हैं, कांस्टेंट। हम बराबर जब लगाते हैं तो कांस्टेंट लगाते हैं, तो वो मैंने के लगा दिया। अब इसके बाद हम बहुत इंपॉर्टेंट जो रूल है उसका उपयोग करेंगे, जो मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बताया था, वो है विमाओं की समघातता का सिद्धांत। इसका यूज़ हम कैसे करेंगे? मैंने आपको कहा था कि कोई भी दो राशियाँ अगर जोड़ी गई हों, घटाई गई हों, तो वो तभी घटाई जा सकती हैं जब उनकी विमाएँ सेम होंगी। जैसे अगर ये पूरा एक भौतिक राशि है, ये अपने दाएँ वाले के साथ अगर दाएँ वाले को बाईं तरफ़ लेकर जाएँ तो पूरा का पूरा माइनस में आएगा, अगर पूरे को लेकर जाएँ, क्योंकि पूरा का पूरा गुणा में तो वो दोनों के दोनों पी और जो दाईं तरफ़ से बाईं तरफ़ आएगा वो माइनस में हो जाएँगे, यानी कि वो अगर घटाए जा रहे होंगे तो ऐसा तभी हो रहा होगा जब उनकी विमाएँ सेम हो। तो हम ये चीज़ कह सकते हैं कि विमाओं की समघातता के सिद्धांत से हम एक और चीज़ ये लिख सकते हैं या कह सकते हैं कि आपका भाई जितना सारे पद होंगे किसी भी समीकरण में, उन सारे पदों की विमाएँ आपकी सेम होगी। तो ये जो दायां पक्ष है इसकी विमा और जो ये बायां पक्ष है दोनों पदों की विमाएँ सेम होंगी। तो इस चीज़ को हम यूज़ करेंगे, एक्स वाई जेड के मान निकालेंगे, फिर वापस इस समीकरण में रख देंगे। ये जो ये वाली समीकरण है, ये वाली, ठीक है। तो हम ये चीज़ करके हम इन सारी चीज़ों को ज्ञात करेंगे किस तरीके से उसके बाद हमारे पास फॉर्मूला आता है। तो सीखते हैं उदाहरण 1.5 को। देखिए, एक सरल लोलक पर विचार कीजिए। सरल लोलक आप सबको मालूम है, सिंपल पेंडुलम। जैसे आपने दीवार घड़ी देखी होगी तो कई घड़ियों में ऐसा होता है, एक, एक धागा होता है, उस पर एक बॉब लटका हुआ होता है, जो वो गोलक होता है, जैसे यहाँ पर लिख भी रखा है, जिसमें एक गोलक को धागे से बाँध कर लटकाया गया हो, तो वो ऐसे वो लटकता रहता है, ऐसे ऐसे, तो वो सिंपल पेंडुलम होता है, सरल लोलक। तो वही हमारे पास यहाँ क्वेश्चन में है, जो गुरुत्व बल के अधीन दोलन कर रहा है। तो जो उसका गोलक होगा वो उसके गुरुत्व बल नीचे की तरफ होगा, तो उसके अधीन दोलन कर रहा है। वैसे इसके बारे में आप कक्षा ग्यारह में, इसी कक्षा में और आगे भी अच्छे से पढ़ेंगे। तो मान लीजिए कि इस लोलक का जो दोलन काल है, यानी कि कितने समय में वो एक दोलन कर रहा है, ये देखने हैं। तो वो जो उसका लोलक का दोलन काल है वो उसकी लंबाई एल, गोलक के द्रव्यमान एम, गुरुत्वीय त्वरण जी पर निर्भर करता है। अब हमें एक चीज़ पता चल गई कि जो वो एक राशि है वो है लोलक का दोलन काल, वो किन किन चीज़ों पे डिपेंड कर रहा है, इन तीनों पे। तो अब आपको याद होगा कि क्या करना है, पिछली स्लाइड में मैंने जैसे बताया, तो हमें विमाओं की विधि का उपयोग करके दोलन के दोलन काल के लिए सूत्र व्युत्पन्न करना है। तो आप ये कैसे करेंगे, सबसे पहले जो हमें दी गई राशि है वो है लोलक का दोलन काल, वो जिन राशियों पर डिपेंडेंट है, निर्भर कर रही है, उसकी विभिन्न घातों के रूप में उसको लिखना है। ये पहला स्टेप है। तो हमने लिख दिया। दोलन काल को हम किससे दिखाते हैं, टी से, क्योंकि वो समय होता है, तो हम टी से दिखाते हैं। ये हम केवल अभी उसे दिखा रहे हैं, अभी तक मैंने विमाएँ नहीं लिखी, कुछ नहीं। अब देखिए एल पर डिपेंडेंट है तो लंबाई पर, द्रव्यमान पर हम मैंने उसे बाद में लिख दिया, वैसे उसमें ऐसा कुछ नहीं है कि कहीं पर भी आप लिख सकते हैं उसे, मतलब आगे पीछे कर सकते हैं। फिर जी की घात कुछ लिख दी, तो आपने हर किसी की घात एक्स वाई जेड यानी कोई भी चर लिख दिया जिसका मान आपने निकालना है। अब जब मैं इस प्रोपोर्शनैलिटी के साइन को हटाऊँगी, अनुक्रमानुपाती के चिन्ह को, तो क्या लगाऊँगी, बराबर और एक कांस्टेंट, तो वो मैंने के यहाँ पे लगा दिया।
अब इस समीकरण से आगे हम देखते हैं कि हम क्या करेंगे। अब विमाओं की समघातता के सिद्धांत से हम दोनों ओर के विमीय सूत्र लिखेंगे जो बराबर होंगे। क्यों? क्योंकि प्रत्येक पद की विमा क्या होगी? सेम होगी। प्रत्येक पद की विमा, ये आप ध्यान रखेंगे कि विमा की मैं बात कर रही हूँ। तो हमने क्या किया, ये टी अब देखिए मैंने आपको जब मैं विमा का आपको स्टार्टिंग बता रही थी तब मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि आप किसी की भी विमा जब लिखते हैं तो वो मेनली एम एल टी के पदों में लिखते हैं। जैसे समय होता है, दोलनकालिक समय है। अब समय की जो विमा होगी वो तो क्योंकि समय का मात्रक सेकंड होता है तो उसकी विमा केवल टी होगी, तो एम और एल उसमें हो गया, होगा नहीं। लेकिन यहाँ इधर साइड एम है, एल भी है, इसलिए उन, उनके साथ दिखाने के लिए मैंने इधर भी एम एल लिख दिया। लेकिन उनकी घातें ज़ीरो होगी, जिसका एम की घात ज़ीरो का या एल की घात ज़ीरो का मतलब है वन, तो मैंने ये लिख दिया। अब उसके बाद देखिए ये टी की घात वन हो गई क्योंकि उसका सेकंड होता है मात्रक, तो उसकी विमा टी की घात एक। अब के की जगह कुछ कुछ नहीं लिखेंगे क्योंकि वो एक कांस्टेंट है। एल की जगह एल क्या थी आपकी लंबाई, जो वो धागा लटका हुआ है उसकी लंबाई, वो जो धागा उसकी लंबाई जो है वो एक दूरी है, तो दूरी का मात्रक क्या होता है? लंबाई होता है, उसकी विमा एल होती है, तो एल की घात एक्स। ऐसी जी, जी त्वरण था, एल टी माइनस टू उसकी विमा होगी। एम, एम की एम द्रव्यमान होता है तो उस किलोग्राम होता है उसका मात्रक, और उसके लिए हम कैपिटल एम विमा के रूप में लिखते हैं। अब हम क्या करेंगे, ये जो राइट हैंड साइड में पहले इनके जो घातें हैं उनको ब्रैकेट से बाहर लिख देंगे। जैसे एल की घात एक्स तो उसी के साथ थी, एल की घात वाई, टी की घात माइनस टू वाई, एम की घात जेड। अब जो एल एल वाले हैं, देखिए इधर राइट हैंड साइड में जो जिनकी आधार सेम होते हैं उनकी घातें जुड़ जाती हैं, तो यहाँ पे एल एल सेम है, केवल वही सेम है, तो उनकी घातें जुड़ जाएँगी, क्योंकि ये एक्स है, ये वाई भी प्लस में है, ये एक्स भी प्लस में, तो वो एक्स प्लस वाई हो जाएगा, एक बार एल लिखा जाएगा। ये आपने मैथ्स में भी बहुत किया होगा वैसे। अब हम असली काम करने वाले हैं। अब हमें पता है कि हम एक चीज़ कर सकते हैं यहाँ पे, जब हमारे पास दोनों पद सेम हैं तो जो चर होंगे उनकी जो घातें होंगी, जैसे अगर m है तो m की घात, ये m की घात जो भी है, इधर m की घात के कुछ बराबर है, तो यानी ये m और m सेम है, तो इनकी जो ये घातें होंगी वो भी क्या होंगी, सेम होगी। ऐसी L के लिए और ऐसी T के लिए। तो सबसे पहले जैसे मैंने L के लिए लिखा है, मैंने राइट हैंड साइड से स्टार्ट किया है, तो L की घात x प्लस वाई है, तो ये x प्लस वाई इधर वाले L की जो घात है उसके बराबर होगा, क्योंकि वो दोनों के दोनों सेम है, क्योंकि ये जो पूरा बायां पक्ष है ये पूरे दाएँ पक्ष के बराबर है, इस वजह से भी। तो अब हमने क्या करना है, x प्लस वाई बराबर ज़ीरो हो जाएगा। अब हमारा यहाँ पे x और y में से किसी किसी का मान नहीं पता है, तो यहाँ पे किसी का मान नहीं निकाला जा सकता, इसलिए आगे वाले उस पर मूव करते हैं, यानी t पे। तो माइनस टू वाई बराबर कितना हो जाएगा t का वन, तो हमने लिख दिया कि माइनस टू वाई बराबर हो जाएगा यहाँ पे वन। अब माइनस टू वाई बराबर एक से हम y को वहीं रख के माइनस दो को हर में लेकर जाते हैं तो हमारे पास y का मान आ जाता है ये। अब इस y के मान को हम यहाँ रख देते हैं ताकि हमारा x का मान आ जाए। तो इसके लिए हमने यहाँ पे y की जगह रख दिया माइनस एक बटे दो। अब माइनस एक बटे दो को उधर ले जाएँगे राइट हैंड साइड में तो वो एक बटे दो आ जाएगा। तो अब हमारा x का मान भी आ गया, y का मान भी आ गया। अब देखिए इधर m की घात z है और इधर m की घात ज़ीरो है तो यहाँ पे जो ये z है ये ज़ीरो के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा ये भी ज़ीरो के बराबर हो जाएगा। अब हमारे पास हम लिख देंगे कि एक्स वाई जेड हमारे पास कितना कितना आ गया। ये हम सबसे पहले वाले फॉर्मूले में लिख देंगे जिसमें कांस्टेंट भी था, यानी कि यहाँ पे यहाँ पे हम एक्स वाई जेड के मान लिख देंगे जो हमने लिख दिए। अब देखिए यहाँ पर ये माइनस एक बटे दो है, इसे हम कैसे लिख सकते हैं? और इसके पास भी एक बटे दो है तो इसे हम अंडर रूट लगा के लिख सकते हैं और इस जी को पहले तो बटे में लिख सकते हैं क्योंकि ये माइनस एक बटे दो है, तो हमने इसे ऐसे लिख दिया, इसे प्लस कर दिया। और क्योंकि ये एक बटे दो, एक बटे दो सेम था तो हम इसे अंडर रूट लिख सकते हैं। बस ये चीज़ हम इसलिए कर रहे हैं सिंप्लीफाई करने के लिए, ऐसा ज़रूरी नहीं आपको करना ही करना है, बस हम सिंप्लीफाई कर रहे हैं क्योंकि जो किसी सरल लोलक का दोलन काल आता है वो एक स्टैंडर्ड फॉर्मूले में होता है जो सिंप्लीफाइड होता है, तो वो मैं लेकर आना चाहती हूँ बस इसलिए, बाकी कोई बच्चा यहाँ पे भी छोड़ सकता है, तो इसीलिए बस वो स्टैंडर्ड फार्मूला देखेंगे हम। तो ये आ जाएगा क्योंकि अंडर रूट हमने एक मान लगा दिया, दोनों के पास हाफ था तो हमने उन दोनों को इस अंडर रूट के अंदर लिख दिया, क्योंकि हाफ अगर घात होती है तो उसका मतलब होता है अंडर रूट, ठीक है। तो आपके पास इतना आ गया। अब देखिए ये जो के था ये क्या था, स्थिरांक, एक कांस्टेंट था, तो जब कांस्टेंट है तो इसका कुछ मान रहा होगा, तो ये जो इसका मान है ये हम यहाँ से ऐसे तो नहीं निकाल सकते इस विधि से, लेकिन हम ये कहते हैं जो हमारे एक्सपेरिमेंट से निकला है मान वो टू पाई है। तब ये जो फॉर्मूला है के का मान रखने पर हो जाता है टी बराबर two pi under root L upon G. ये आपका किसी सरल लोलक का दोलन काल का फॉर्मूला है और हमने इसे कैसे निकाला है, विमीय विधि से। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप इसे अच्छे से सीखिए कि किस तरीके से हमें एक भौतिक राशि की दूसरी भौतिक राशियों पर निर्भरता से हम किस तरीके से उनके बीच में एक संबंध व्युत्पन्न कर सकते हैं, संबंध का निगमन कर सकते हैं। वैसे ही आप दूसरे तरीके से भी निकालना सीखेंगे, पर जब आपको लिखा होगा कि विमीय विधि से निकालिए तब आप ऐसे करेंगे। अब हम एक और क्वेश्चन सीखते हैं। किसी वृत्त की परिधि पर घूमते कण का अभिकेंद्र त्वरण ए कण की कक्षीय चाल v तथा वृत्त की त्रिज्या r पर निर्भर करता है। यहाँ पर वैसे कॉमा भी लगा सकते हैं आप समझने के लिए कि वृत्त की परिधि पर घूमता हुआ कण है। अब वैसे आपने ये नहीं पढ़ा होगा अभी अभिकेंद्र त्वरण वाला, लेकिन ऐसा होता है कि अगर कोई भी वृत्त पर कोई कण अगर घूमता है तो घूमते हुए जैसे अगर ये है तो उस पर एक अंदर की तरफ फोर्स काम करता है, तो अंदर की तरफ फोर्स काम कर रहा है, अभिकेंद्र बल है और उस पर एक त्वरण भी होगा, जब बल है तो उसे अभिकेंद्र त्वरण कह रहे हैं। तो अगर वो किन किन चीज़ों पर, यहाँ पे नहीं, यहाँ पे ए के बाद ना, क्योंकि अभिकेंद्र त्वरण ए है, तो वो अभिकेंद्र त्वरण किन किन चीज़ों पर डिपेंड कर रहा है, कण की कक्षीय चाल v, जो भी जब वो घूम रहा होगा तो जो उसका वेग होगा, वृत्त की त्रिज्या, वेग यानी कि चाल, और वृत्त की त्रिज्या आर पर निर्भर कर रहा होगा जो उसके सेंटर से उसकी दूरी होगी किसी भी परिधि पर स्थित किसी भी बिंदु की। तो अभिकेंद्र त्वरण ए के लिए विमीय विश्लेषण विधि द्वारा हमें सूत्र स्थापित करना है, जैसे हमने अभी दोलन काल के लिए किया था, पेंडुलम के लिए, सिंपल पेंडुलम के लिए, तो ये हमें करना है। अब सबसे पहला स्टेप क्या था कि जिसकी निर्भरता है उसको लिखा सूत्र घातों के रूप में। तो दी गई राशि कौन सी थी, अभिकेंद्र त्वरण ए, उसकी विभिन्न घातों के रूप में हमने निर्भर जो सम, संबंध को लिख सकते हैं हम वो लिखेंगे। तो हमने ऐसे लिख दिया, हमने v के रूप, v पर वो डिपेंड कर रहा था r पे, तो उनकी कुछ घातें चढ़ा दी। अब आपने क्या करना है, इस प्रोपोर्शनैलिटी के साइन को हटाना है, एक कांस्टेंट लिखना है। अब हम x और y के मान ज्ञात करेंगे, लेकिन इसके लिए हम किसका यूज़ करेंगे, समघातता का, यानी दोनों ओर के विमेय सूत्र लिखेंगे क्योंकि वो बराबर होंगे। तो हम ए का सूत्र लिखेंगे पहले। वैसे आपको यहाँ पे वीडियो पॉज करनी है इससे जस्ट पहले, और पहले खुद लिखना है, क्योंकि ये अब आप शायद फ्लो में आ रहा होगा आपके कि अभिकेंद्र त्वरण का फॉर्मूला कैसे होता है, लेकिन अभी नहीं भी आ रहा होगा तो इसमें कोई चिंता की बात नहीं है। जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करते रहेंगे, अब जैसे मुझसे भी कोई पूछे तो एकदम से आ जाता है, क्योंकि हमने प्रैक्टिस बहुत कर ली। तो जितनी आप प्रैक्टिस करेंगे इतना अच्छे से आपको आएगा। तो ए, अब जो ए है उसको, उसका जो विमा होती है वो क्या होती है, एल टी माइनस टू। लेकिन मैंने आपको पहले भी बताया कि एम एल टी के पदों में लिखने के लिए हम उसकी घात एम की घात ज़ीरो लिख सकते हैं। वैसे ज़रूरी नहीं है क्योंकि एम इधर लिखने के लिए, क्योंकि इधर साइड भी एम नहीं है, पर लिख दिया उसमें भी कुछ नहीं है। एम की घात ज़ीरो है, इसका मतलब उसका मतलब वन, वन ही होगा। एल टी माइनस टू, अब के की जगह हम कुछ नहीं लिखेंगे, वी का जो मात्रक होता है एल टी माइनस वन, जो विमा के रूप में लिखेंगे वो एल टी माइनस वन, और जो मात्रक था वो वेग बटे समय आया होगा। तो एल टी माइनस वन उसकी विमा, आर का जो विमा आई होगी वो एल आई होगी। अब इसको थोड़ा हल करके लिखेंगे हम। तो अगर इस वाले समीकरण को हम थोड़ा हल करके लिखें तो लेफ्ट हैंड साइड तो वैसे ही है, लेकिन इसमें हम एक्स की गुणा जो घात है वो दोनों उसमें कर दी एल और टी में। अब जो एल एल वाला है, क्योंकि आधार सेम है तो उनकी घातें जुड़ जाएंगी, तो हमने ये कर दिया। अब हम क्या करेंगे, क्योंकि दोनों जो बाएं पक्ष है वो दाएं पक्ष के बराबर है, तो हम एल का जो होगा घात में और इधर एल का जो होगा वो दोनों के दोनों को बराबर कर देंगे। तो यहाँ पे एल की घात एक्स प्लस वाई है, इसको हम एल की घात वन है उसके बराबर लिख देंगे। यहाँ पर अभी हम एक्स वाई का किसी का भी मान नहीं निकाल सकते, तो हम क्या करेंगे, टी के लिए भी देखेंगे। अब देखिए टी की घात माइनस एक्स, टी की घात माइनस टू, तो माइनस एक्स बराबर माइनस टू। अब माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा तो क्या बच जाएगा, एक्स बराबर टू बच जाएगा। अब देखिए इस एक्स बराबर टू को आप यहाँ लिख सकते हैं, अब वाई का मान निकाल सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे आपने टू लिख दिया एक्स की जगह, और वाई का मान आप कैसे निकालेंगे, जब टू को राइट हैंड साइड भेज देंगे तो वो माइनस का हो जाएगा। अब जब ये माइनस का हो जाएगा तो आपका आंसर कितना आएगा, माइनस वन। तो आपके पास वाई का मान निकल जाता है। बाकी इधर एम था नहीं तो हम इधर एम की एम से तुलना नहीं करेंगे, बस आपने दोनों तरफ की तुलना करी है क्योंकि वो दोनों के दोनों सेम थे।
अब हमारे पास x और y के मान आ गए। अब हमने जो पहली वाली समीकरण है उसमें रख देंगे, जो हमारे a के लिए बनी थी। अब हमने इस वाली समीकरण में x और y के मान रखने तो x बराबर जो a बराबर है वो k v की घात दो, क्योंकि x दो था, और r की घात माइनस वन क्योंकि ये था। अब ये माइनस वन है घात में, तो इसे कहाँ लेकर जाएँगे हम? बटे में। तो हमने बटे में लिख दिया क्योंकि उसकी घात प्लस वन हो जाएगी बटे में जाके। इसको हम इस तरीके से लिख देते हैं कि a बराबर k v square upon r, इसी को बस बट्टा हमने सीधा कर दिया इस बार। अब देखिए यहाँ पर जो k का मान आता है, जो एक्सपेरिमेंट किए गए हैं उससे या फिर जो माना गया है उससे k बराबर वन आता है, मतलब k स्थिरांक है और इसका मान वन आता है। तो आपके पास जब आप यहाँ पे वन रखेंगे तो आपके पास a बराबर वी स्क्वायर अपॉन आर आ जाएगा, जो हमारे लिए किसी भी वृत्त की परिधि पर कोई भी कण घूमता है तो उस पर जो अभिकेंद्र त्वरण होता है वो इतना कार्य करता है। ये भी आप आगे पढ़ेंगे, बस हमने उसके फॉर्मूले का निगमन अभी कर दिया। तो इस तरीके से आप और सवाल भी इसके प्रैक्टिस करेंगे। तो आज हमने सीखा कि किस तरीके से हम विभिन्न भौतिक राशियों के मध्य संबंध व्युत्पन्न कर सकते हैं और उसके बाद हमने स्टेप बाय स्टेप सीखा कि किस तरीके से हम ये कर सकते हैं। तो हमने ये देखा कि एक भौतिक राशि जिन दूसरी भौतिक राशियों पर निर्भर करती है उससे हम ये ज्ञात कर सकते हैं। सबसे पहले जैसे हमने P के लिए देखा था कि वो ABC पर निर्भर है, तो हमने उसको विभिन्न राशियों की घातों के रूप में लिखा, तो हमने ये लिख दिया, ठीक है। और फिर हमने प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटाया, यहाँ पे कांस्टेंट लगाया। इसी समीकरण में क्योंकि ये जो लास्ट समीकरण मैंने लिखी है, इसी समीकरण में क्योंकि आप लास्ट में एक्स वाई जेड के मान निकाल रखते हैं तो वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। फिर फिर हमने विमाओं की समघातता का सिद्धांत यूज़ किया, दोनों पक्षों की घातों को बराबर किया और उसके बाद हमारे पास वाम पक्ष की विमा बराबर दाएँ पक्ष की विमा और चर के निकले हुए मानों को आपने रख दिया, ये जो सबसे पहली वाली समीकरण थी जिसमें कांस्टेंट भी यूज़ किया था उसमें। फिर हमने इस तरीके से पूरा निकाल लिया। अब आपके लिए क्वेश्चन मैंने यहाँ पे लिखा है, इसे आप करने की कोशिश कीजिएगा कि सरल आवर्त गति से दोलन करने वाला कोई पिंड है। बस आपको बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पे नहीं जाना है क्योंकि ये चीज़ें अभी आप समझेंगे कि क्या सरल आवर्त गति होती है या ये सब। तो पिंड की ऊर्जा ई है, उसके द्रव्यमान m, आवृत्ति n, आयाम a पर निर्भर करती है, यानी कि ये जो ई है वो m n a पर निर्भर कर रहा है। तो हमें विमीय विश्लेषण विधि द्वारा सिद्ध करना है कि ये लास्ट में हमारा फॉर्मूला आ रहा है। समझे आप कि हमें क्या करना है, ई की निर्भरता इन तीनों पर है, तो लास्ट में हमारा ये फॉर्मूला आना चाहिए। मैंने आपको आंसर भी बता दिया, आपका क्या आना चाहिए, ये फॉर्मूला आना चाहिए। मतलब आपका जो कांस्टेंट आएगा लास्ट में जब आप उसे हटा देंगे ना, बराबर हटा देंगे तो प्रोपोर्शनैलिटी का साइन लगा देंगे तो ये आना चाहिए। तो आप इसे ज़रूर कीजिएगा। और अगली वीडियो में हम इसी के विमीय विश्लेषण एवं इसके अनुप्रयोग का जो लास्ट दो पॉइंट्स हैं उनको सीखेंगे। अभी के लिए थैंक यू.